उस हैवानियत की करेंगे जिसने पूरे मद्ध्रदेश को सरमसार कर दिया है रीबा में एक महिला के साथ गैंग रेप की घटना को अंजाम दिया गया है और सबसे जगन्य बात ये है कि अपने पती के साथ वो महिला पिकनिक मनाने के लिए गई वी थी और पती के सामने ही इन कमाम आरोपियों को देख लीजिए यही वो हैवान है जिन्होंने इस बरबरता को इस हैवानियत को अंजाम दिया है मद्ध्रदेश की रिवा में दिल देहला देने वाला ये मामला सामने आया है जहां पती के सामने ही उसकी पत्नी के साथ बालतकार किया गया है दुशकर्म किया गया है पती के साथ भारब मंदिर कई वी थी मैला और यहीं पर उन हैवानों ने गैंग रेप की घटना को अंजाम दिया आरोपियों ने पहले उनकी पताई की पती को पेड़ से बान दिया गया और फिर पत्नी के साथ एक दुशकर्म को अंजाम दिया गया निर्ममता को अंजाम दिया गया यही वो पेड़ है देख लीजिए यही वो पेड़ है जहां पर इस घटना को अंजाम दिया गया चार तस्वीरे आपको दिखाते हैं इस हैवानियत की चार तस्वीरों को आप देखिए देखिए यही वो जगह है यह वो जगह है यह वो पेड़ दिख लीजिए जहांपर उस पती को बांधा गया और उन हैवानों को भी देख लीजिए, उनकी भी तस्वीर सामने आई है इस धरिंदगी को अंजाम देने से पहले इन हैवानों ने शराब पी थी, पाटी की थी, नशे में थे नशे में थे और उसके बाद इसको अंजाम दिया गया, वो जगह भी देख लीजिए, भैरव मंदिर वो जगह है वहीं पर मैदान में ये लोग पिकनिक मनाने के लिए गय हुए थे और यहीं पर यह तमाम हैवान जो थे पहले से वहाँ पर पाटी बना रहते शराब के नशे में थे और उन्होंने ही इस घटना को अंजाम दिया है और फिर इस पूरे घटना का वीडियो भी बनाया गया, इस वीडियो के जरिये महिला को धमकाया गया बोला गया कि अगर इस घटना की जानकारी अगर आप तुम कहीं दोगे तो इस वीडियो को वाइरल कर देंगे हैवानों की शराब पाटी का वीडियो भी आया है और इस पूरे मामले के सामने आने के बाद मध्य प्रदेश शर्मसार है तो यह चार तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं सबसे पहले सबसे पहले देखिए एक आरोपी ने अपना कबूल नामा भी दर्ज कराया है उस आरोपी ने क्या कहा इस घटना के बाद वो सुनवाते आपको हम बहुत ज्यादा नसे में थी हम पांच लोग थे तीन लोग साइकल से आये थे पांच लोग की है लगता है पिर मैं करने के बाद वो सब जो किये फिर वो लड़की मेरे पास आई बोली भी या मोवाइल दिला दो मेरी यह एक आइस तारिक को दो पार कि तो देख और उसके सामने ही इस दुशकर्म की घटना को अंजाम दिया गया है हमारे सहयोगी हमारे सहीयोगी हमार साथ जूडएंगे हमारे सहयोगी हमार साथ जूडएंगे तो लगातार लगातार इस घटना के सामने आने के बाद लोगों में गुस्सा भी पनप रहा है और मद्धिप्रदेश के लोग शर्मिंदगी भी महसूस कर रहा है रिवा गैंगरेप पर मंत्री राउदय प्रताप सिंग का भी बयान सामने आया है उन्होंने कहा था कि इस मामले की हाई लेवल जांच होगी और इस मामले में जो कोई भी दोशी है उनके खिलाब सक्त कारवाई की जाएगी सरकार ने संग्यान लिया है हमारे साथ हमारे सायोगी जुड़ गया है विवेक तिवारी हमारे सायोगी हमारे साथ जुड़ गया है रिवासे विवेक ये बहुत ही शर्मसार कर देने वाली खबर आई है रिवासे कि इस तरीके से कोई दमपती कहीं गोमने जा रहा है और पती के सामने ही उसके पत्नी के साथ निर्मन दुशकर्म कर दिया जाए। पूरा प्रुदेश हिल गया इस खबर से। बाबा मंदिर गुड़ हिलाके में है और बहुत प्रसित धमाना जाता है। पती पत्नी घुमने के लिए गये और जैसे ही दर्शन करने के बाद बगल में बने तालाब को देखने के लिए वहाँ पर पहुंचते हैं तो वहाँ पर कुछ विक्त और कहें कि दरिंदेश है की सं उसको छोड़ दिया जाए हमारे पती को छोड़ दिया जाए लेकिन हैवानियत की हदे पार करने वाले आरोपियों बिल्कुल नहीं सुना और महिला के साथ जवरजस्ती दुसकर्म किये जिसमें च्छे की संख्या में थे और एक आरोपी जिसने अपना कबूल किया है अपन से बड़ा सवाल खड़ा होता है कि पिकनिक स्पॉर्ट है सूनसान इलाका है लेकिन प्रशासन की कोई मौजूदगी नहीं ना तो पुलिस विभाग से कोई जवान वहां पर तैना था और कई बार वहां पहले भी घटनाए हो चुकी है तो एक प्रशासन की बड़ी लापर करवाई भी कही जा सकती है भारत विवेक करवाई अब तक क्या हुई है एक एक आरोपी का खबूल नामा तो सामने आ गया करवाई कहां तक पहुंची है इस पूरे मामले में बिल्कुल रीवा एसपी का ये कहना है कि पाँच आरोपी को गरफतार कर लिया गया है जिन में से एक आरोपी ने अपना कबूल नामा भी दर्ज करा दिया है तो लगभग पुलिस जिस तरह सक्क्री हुई क्योंकि 21 तारीक की घटना थी उसके बाद पुलिस निसक्री रही आरोपी जो थे वो खुले आम घूम रहे थे और जो पीड़िता थी वो लगातार थाने में जाकर अपनी शिकायत दर्ज करा रही थी लेकिन पुलिस ने कोई कारवाही नहीं की अब जब सोचल मीडिया में वाइरल हो गया तमाम एक्टिविटी बढ़ी तब पुलिस सक्री हुई और उसके बाद 5 आरोपियों को गृफ़तार किया गया है भारत ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है बहुत शुक्रिया बहुत शुक्रिया विवेक आप इस तमाम खबर पर नजर बनाये रखिए जो भी अपडेट होगी हम साजा करेंगे आपके जरीए बहुत शुक्रिया